गोदरेज कंज्यूमर के बाद आज एक गोदरेज इंडस्ट्री के दूसरे होल्डिंग के ऊपर बात करेंगे, जिसका नाम है godrej agrovet limited के बारे में, जो कि एक एग्रो केमिकल्स के ऊपर फोकस करता है, एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करता है। और यहाँ पे हम लोग इसका एनुअल रिपोर्ट में देखेंगे कि इसका जो फोकस है कौन सा तरफ में डाइवर्सिफाई हो रहा है, पहले कौन सा था, अभी कौन सा चल रहा है, और कुछ फिनेंशियल डिस्कशन भी करेंगे, फिनेंशियल का हेल्थ चेक करेंगे। उसके बाद आखिर में पांच सेटअप, जो टेक्निकल सेटअप में हम लोग कोशिश करेंगे कि इसका प्रॉपर चैनल निकालने के लिए, प्रॉपर प्राइस रेंज निकालने के लिए। तो आखिर तक वीडियो को जरूर देखिएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मैं Market Delight में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करेंगे godrej agrovet limited के बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको लेना चाहूँगा इसका जो एनुअल रिपोर्ट है। तो जैसे कि आप लोग को यहाँ पे आप लोग को दिख रहा है कि जो क्रॉप प्रोटेक्शन उसके ऊपर काम कर रहा है, ऑयल पाम के ऊपर भी काम कर रहा है, और इसका जो प्रोडक्ट्स है, इसका जो डायरी बिजनेस है वो जर्सी के नाम पे ये फोकस किया गया है, जर्सी के नाम पे ये ब्रांड मार्केटिंग करता है और काफ़ी ज़्यादा एक हटके वाला जो चीज़ है, यूनिक चीज़ है, उसके ऊपर फोकस कर, इंस्टेंट फूड के ऊपर फोकस कर रहा है। जो कि यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि जो इसका जो ओरिजिनेटेड है, जो ओरिजिन है, वो आपका poultry poultry and process food के हिसाब से है, राइट। जो कि इसका जो डिमांड है बहुत टाइम से ऑलरेडी, मतलब इसका ऐसा बात था कि डिमांड ज़्यादा था, सप्लाई कम था, तो उस डिमांड एंड सप्लाई का उसका जो, जो आप लोग ब्रिजिंग करने के लिए बहुत अच्छा प्रोडक्ट ये लॉन्च किया गया है। जैसे कि आप लोग को यहाँ पे चिकन कीमा दिख, दिख, दिख जाएगा और ये चीज़ कॉर्न नगेट्स, नगेट्स ये सब दिख जाएगा। बहुत अच्छा खासा जो ready to make food processing चीज़, चीज़ है वहाँ पे वो फोकस कर रहा है। तो यहाँ पे और वहाँ पे इसको थोड़ा सा अच्छे से जानने के लिए मैं आपको यहाँ पे लेना चाहूँगा ये वाला जो ग्राफ है। तो ये ग्राफ में आप लोग को दिखेगा कि 2016 एंड 17 में आप लोग का जो एनिमल, एनिमल फीड में 53 था, वेज ऑयल में 10.2% ये रेवेन्यू मिक्स का ऊपर, रेवेन्यू मॉडल जो रेवेन्यू जनरेट मॉडल के ऊपर बात कर रहा हूँ, फिर क्रॉप प्रोटेक्शन के ऊपर 15.5% था। ये सब के सब यहाँ से लगभग सबसे हटके यहाँ पूरा 7% आपका पोल्ट्री एंड प्रोसेस फूड के ऊपर फोकस कर रहा है। यहाँ पे पूरा उस, वो शिफ्ट हो गया 7% लगभग सबसे लेके यहाँ तक शिफ्ट हो गया। फिर यहाँ पे आप लोग को दिखेगा जो कि डायरी है, यहाँ पे जो 20.4% के आसपास का था वो 16.2% तक आ गया है, थोड़ा सा घट के, राइट। तो उसके हिसाब से देखा जाए तो इसका जो शिफ्टिंग है, आपका नो रेवेन्यू मॉडल का शिफ्टिंग है, काफ़ी अच्छा है। ये आगे के टाइम पे और बढ़ने वाला है because ready to mix food में वहाँ पे एफएमसीजी में काफ़ी अच्छा डिमांड है अभी का टाइम पे, चाहे वो टायर 2 या टायर 1 सिटी में हो गया, करेक्ट। तो इसको मैं दिखाने के लिए यहाँ तक आप, आप लोग को लाया था। तो यहाँ पे जो net debt to equity ratio, थोड़ा सा फिनेंशियल भी हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे जो net debt to equity ratio जो है तो आप यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि जो पॉइंट फोर एट था वो 2020 में पॉइंट टू सिक्स तक आ गया है, करेक्ट। और यहाँ पे जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है, रेवेन्यू मॉडल फ्रॉम ऑपरेशन है, वो काफ़ी अच्छा खासा मतलब इम्प्रूव हुआ है, 4,926 करोड़ से छः हज़ार नौ सौ छः हज़ार नौ सौ चौंसठ करोड़ तक यहाँ पे आ गया है। तो उसके हिसाब से देखा जाए तो फिनेंशियली ये काफ़ी हेल्दी होते जा रहा है godrej agrovet. और यहाँ पे जो जैसे कि हम लोग बात किए, इसका जो पोर्टफोलियो मॉडल है, डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो मॉडल है, यहाँ पे काफ़ी अच्छा यहाँ पे अपॉर्चुनिटी दिख रहा है। तो इसका मैं फिनेंशियल में हम लेके लेना चाहूँगा। बाकी जो चीज़ है 9,894 करोड़ का कंपनी है, जो कि एक मिड कैप कंपनी है। और यहाँ पे जो आर ओ सी आप लोग को दिखे, दिखेगा वो भी काफ़ी मस्त दिखेगा, जो कि 17.7% काफ़ी हेल्दी आर ओ सी है। और यहाँ पे डेट जो अगर आप लोग देखोगे तो 451 करोड़ का डेट है, छोटा सा एक डेट है, जो कि डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 0.23। एक हम लोग का जो थ्रेशोल्ड होता है 1, उससे 23% के आसपास का है। और यहाँ पे प्लेस परसेंटेज जो दिख रहा है आपको 0% पूरा कंप्लीट दिख रहा है। तो यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग भी काफ़ी अच्छा है, 70% के आसपास का यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग भी आप लोग को दिख जाएगा। और यहाँ पे आप लोग को रिजर्व भी दिखेगा वन सेवनटीन थर्टी एट करोड़ का। तो यहाँ पे जो डेट कम है, डेट कम के हिसाब से हम लोग को एक बार आर ओ ई भी देखना बनता है। तो उसके हिसाब से आर ओ ई अगर देखोगे आप लोग रिटर्न ऑन इक्विटी, वो भी अच्छा खासा हेल्दी दिखेगा, जो कि 17.6% का। और यहाँ पे ई पी एस भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, 17.1 रुपीज़ का ई पी एस है प्रीसीडिंग ईयर में। तो सबके सब ओवरऑल बात किया जाए अच्छा कंपनी आप लोग को दिख जाएगा। प्रॉफिट लॉस के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे आप लोग को कंसिस्टेंटली ग्रोइंग प्रॉफिट तो दिखेगा 261 तक। फिर यहाँ पे 249, 229 यहाँ पे थोड़ा सा घटा हुआ है, 3 साल का यहाँ पे आपको घटते हुए नजर आएगा। फिर यहाँ पे बहुत अच्छा खासा बढ़ गया था 2019 में, फिर तुरंत यहाँ पे घट गया जो कि 306। तो यहाँ पे कंसिस्टेंट ग्रोथ तो बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पे आप लोगों को ऑलरेडी दिख रहा है। तो उसके हिसाब से कंपनी को थोड़ा फोकस करना चाहिए, प्रॉफिट जो चीज़ है, प्रॉफिट वाला जो चीज़ है उसमें अच्छा खासा बैलेंस शीट को स्ट्रॉन्ग करने के लिए फोकस करना चाहिए, बिकॉज इसका जो आर ओ सी है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। उस आर ओ सी के हिसाब से यहाँ पे हम लोग उम्मीद कर सकते हैं कि अच्छा खासा प्रॉफिट आगे आता रहेगा। तो यहाँ पे मैं अगर इन्वेस्टर्स में बात करूँ, यहाँ पे तो हम लोग का प्रैक्टिस नहीं होता है जो कि 50% से ऊपर होता है उसका स्टेक होल्डिंग चेक करने की, बिकॉज हम लोग गोदरेज इंडस्ट्रीज़ के ऊपर पूरा बात करते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा फर्ज बनता है हम लोग एक बार देख लें। तो गोदरेज इंडस्ट्रीज़ का यहाँ पे 59.28% का शेयर है, राइट। और बाकी का अगर बात किया जाए जितना प्रमोटर मिला के टोटल 70.07 का आप लोग को दिख जाएगा। और इसका जो 68.79% था वो बढ़ के 70 तक आ गया है, मतलब प्रमोटर होल्डिंग इंप्रूव हुआ है, मतलब बहुत अच्छी बात है, जैसे कि हम लोग को पहले भी बात किए हुए हैं। और यहाँ पे जो एफ आई ए का जो होल्डिंग है वो भी काफ़ी अच्छा खासा बढ़ा हुआ है, थ्री पॉइंट थ्री फाइव से सीधा फिफ्टीन पॉइंट थ्री फाइव तक पहुंचा दिया गया है। और डी आई ए का भी बात किया जाए तो यहाँ पे बहुत अच्छा खासा यहाँ पे घटा हुआ है, सेवनटीन पॉइंट वन फाइव परसेंट कब था, सीधा one point nine five five percent तक आ चुका है। तो यहाँ पे थोड़ा सा उसमें भी आप लोग को उतना कंसिस्टेंट नहीं दिखेगा, तो वहाँ पे आप लोग उतना ज़्यादा कोई सोल्यूशन नहीं निकाल सकते, कोई भी कंक्लूजन नहीं निकाल सकते। अगर खाली आप लोग प्रोमोटर और एफ आई ए देखते हो तो यहाँ पे अच्छा खासा आप लोग को एक इंप्रूवमेंट दिखेगा जो कि सेवेंटी पॉइंट जीरो सेवन और फिफ्टीन पॉइंट थ्री फाइव का। तो मैं आपको लेना चाहूँगा इसका जो टेक्निकल एनालिसिस है वो क्या बोल रहा है। तो यहाँ पे फाइव एट थर्टीन के हिसाब से वन डे चार्ट में एक अच्छा खासा मूवमेंट दिखाने के लिए रेडी में है और यहाँ पे क्रॉसओवर करने के लिए भी अच्छा खासा यहाँ पे इंटेंसिटी के साथ ऑलरेडी यहाँ पे प्रिपरेशन हो चुकी है, करेक्ट। और यहाँ पे वन वीक के ऊपर बात किया जाए तो उसके हिसाब से भी एक उछाल दिखाने के लिए ऑलरेडी प्रिपेयर प्रिपेयर्ड में है। और यहाँ पे जो आप लोग को जो इंटेंसिटी दिखा था, यहाँ पे जो 45 डिग्री स्लोप में आप लोग का उछाल दिखा था, उस उछाल के हिसाब से यहाँ पे एक और भी अच्छा उछाल दिखा दिखाने के लिए ये कोशिश जरूर कर सकता है। और वन मंथ के हिसाब से बात किया जाए, क्रॉसओवर ऑलरेडी हो चुका है, इंटेंसिटी पकड़ चुका है और यहाँ पे आगे के लिए भी बहुत अच्छा आप लोग का रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट अच्छा खासा मिल सकता है। तो फाइव एट थर्टीन के हिसाब से सब टाइम फ्रेम में एक अच्छा खासा आप लोग को उछाल दिखाने के लिए मिल सकता है। और यहाँ पे जो जो हम लोग का मल्टीबैगर पैटर्न होता है, जिसमें कि हम लोग 200 और 20 का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का देखते हैं, वो भी वन वीक चार्ट में। लेकिन यहाँ पे जो 200 डेज टू हंड्रेड वीक्स का मूविंग एवरेज अभी तक जनरेट नहीं हुआ है, बिकॉज ये 2017 के आसपास का यहाँ पे रजिस्टर हुआ था। तो यहाँ इसके हिसाब से बात किया जाए तो आप लोग खाली 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को लेके ही आप लोग यहाँ पे डिसीजन ले सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग देखोगे कि कभी भी यहाँ पे जो 20 एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का पास जाता है तो बिल्कुल वहाँ पे वहाँ से दूर जाने के लिए ज़रूर कोशिश करता है। तो वहाँ पे जब भी पहुँचता है, आसपास पहुँचता है, तो मिड टर्म में आप लोग एक स्विंग ट्रेड का सिचुएशन क्रिएट कर सकते हो और यहाँ पे अपॉर्चुनिटी ग्रैब कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं बात करूँगा हम लोग का जो सबसे रिलायबल पैटर्न होता है, हम लोग का प्राइस एक्शन स्ट्रैटेजी, जो कि हम लोग कैंडलस्टिक में देखते हैं। तो यहाँ पे एक शॉर्ट टर्म में यहाँ पे आप लोग को एक गैप अप ओपनिंग दिखेगा, तो इसको एक आप लोग स्टॉप लॉस मान सकते हो, जो कि फोर नाइन्टी एट का हिसाब के लिए आप लोग फोर नाइन्टी फाइव तक भी देख सकते हो। तो यहाँ पे फोर नाइन्टी एट यहाँ पे एक स्टॉप लॉस होना चाहिए ज़रूर, वहाँ तक अगर वहाँ पे वो जो वॉइड है वो कंप्लीट करने के लिए कभी ना कभी तो आ सकता है, तो उसको एक बार ट्रिगर में रख के आप लोग आगे के लिए जितना सोचना है सोच सकते हैं कि जितना उछाल दिखाना है दिखा सकते हैं, राइट। और यहाँ पे इसको टच करना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है अभी फिर शॉर्ट टर्म में, अगर ज़्यादा ऊपर भाग जाए तो थोड़ा मुश्किल हो सकता है, बिकॉज यहाँ पे जो दो ग्रीन कैंडल बना हुआ है उसके साथ वॉल्यूम अच्छा खासा सपोर्ट में है, तो ये वॉल्यूम सपोर्ट थोड़ा और खींच सकता है, बट जितना अच्छा होगा कि इसको ये जो वॉइड है उसको क्लियर करके ही ऊपर जाए, सो दैट हम लोग के पास एक अच्छा खासा विदाउट एनी डाउट हम लोग के पास एक अच्छा खासा चार्ट रहेगा और उस चार्ट के हिसाब से हम लोग को अच्छा खासा सोल्यूशन मिल सकता है। और यहाँ पे मैं बात करूँगा जो हम लोग हम लोग का फिबोनाची रिट्रेसमेंट की, तो यहाँ पे हम आप लोग देखोगे कि यहाँ पे मैं कनेक्ट किया, कनेक्ट करने के बाद तो यहाँ पे मैं कनेक्ट करने के बाद आप लोग देखोगे कि 518 ये वाला जो टारगेट है इसको क्रॉस तो करना ही है। इसको क्रॉस करने के बाद अगर अच्छा खासा इंटेंसिटी और अच्छा खासा यहाँ पे रहता है इसका वॉल्यूम सपोर्ट, तो इसका जो नेक्स्ट टारगेट होगा वो 585 हो सकता है, राइट। इसका जो टॉप था उसको आराम से टच कर सकता है, तो इसमें कोई दुमत नहीं है। तो उसके हिसाब से बात किया जाए अभी भी यहाँ पे बहुत सारा पोटेंशियल है, जैसे कि मैं बात किया यहाँ पे फोर फोर नाइन्टी एट, उसको ध्यान में रख के आप लोगों को काम जरूर करना है। और यहाँ पे मैं बात करूँगा डाइवर्जेंस की, अच्छा खासा डाइवर्जेंस बना हुआ है और यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि एक लो हायर लो, यहाँ पे लोअर लो बना हुआ है, वॉल्यूम में आरएसआई में बना हुआ है, तो उसके हिसाब से एक उछाल दिखाया हुआ है। ये वाला उछाल इसका रिजल्ट तो कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी भी इसमें पोटेंशियल है और भी पोटेंशियल है, इसको जरूर ऊपर जाएगा। और यहाँ पे जाने के बाद जो क्रॉसओवर करने के बाद यहाँ पे अच्छा खासा तब तक आप लोग को कुछ इन्वेस्टमेंट में रिटर्न मिल जाएगा। अभी भी इसमें इंटेंसिटी बाकी है, ये प्रतीत हो रहा है, करेक्ट। और यहाँ पे मैं बात करूँगा जो निफ्टी के साथ कोरिलेशन कोफिशिएंट की, वो निकल के आता है 0.5, तो उतना ज़्यादा हाईली डिपेंडेंट नहीं है निफ्टी के साथ कि उतना कम भी डिपेंडेंट नहीं है। तो उसके हिसाब से आप लोग को देखना है कि निफ्टी किस तरफ मूवमेंट कर रहा है, तो उसको ध्यान में रख के स्टैंड अलोन में से मत करके डिपेंडेंसी के हिसाब से यहाँ पे एनालिसिस करना ज़्यादा सही रहेगा, करेक्ट। और यहाँ पे जो हाइकन और स्टॉकेस्टिक आरएसआई जो कि हम लोग को हेल्प करता है इसको कंक्लूजन में लाने के लिए हर स्टॉक का, और यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि यहाँ पे रेंज के अंदर चला गया है, तो रेंज के अंदर गया है मतलब यहाँ पे हम लोग को जो तीन ग्रीन कैंडल बना हुआ है ये संकेत दे रहा है कि ये वाला जो मूवमेंट है ये कंटिन्यू आगे करेगा, कोई भी रिवर्सल या कोई भी Selling सिग्नल अभी तक तो नहीं दिख रहा है एज सच। और यहाँ पे वन वीक के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे तीन रेड कैंडल बना हुआ है, तो उस रेड कैंडल के हिसाब से एक छोटा सा गिरावट भी दिखाया हुआ है। और यहाँ पे ओवरसोल्ड जोन में अभी तक तो नहीं गया हुआ है, लेकिन ओवरसोल्ड में चला जाएगा जैसे हम लोग को यहाँ पे दिख रहा है। तो ओवरसोल्ड जोन जोन में जाने के बाद जो ग्रीन ग्रीन कैंडल बन रहा है, अगर दो ग्रीन कैंडल बन जाता है तो जैसे कि हम लोग को आज पर द प्रैक्टिस यहाँ पे एक Buying सिग्नल जरूर बनता है, करेक्ट। और वन मंथ के हिसाब से बात किया जाए तो उसके उस पर भी आप लोग को दिखेगा एक ओवरबॉट जोन में जा चुका है, लेकिन कोई भी Selling सिग्नल अभी तक नहीं आया हुआ है। तो उसके हिसाब से यहाँ पे भी कोई मतलब आप लोग को थ्रेट जो है वहाँ पे कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो आप लोग के पास एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी है godrej agrovet limited के पास। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो आप लोग का इन्वेस्टमेंट कैसे आप लोग को प्लानिंग करना है। मैं तो डिटेल बता दिया और आप पूरा एनालिसिस आपके सामने रख दिया, पूरा क्लियर पिक्चर। तो डिसीजन आपका है, कैसे आप लोग डिसीजन लेते हो फॉर द इन्वेस्टमेंट, वो आपके ऊपर कंप्लीटली डिपेंड करता है। तो ये वाला जो फंडामेंटल और Technical Analysis कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। कोई भी दिक्कत हो वो भी पूछ सकते हो, और कहीं पे भी डाउट हो वो भी आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ लो, सो that मैं आपको क्लियर करने के लिए ज़रूर कोशिश करूँगा। अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और अगर ऐसा वीडियो हर स्टॉक का एक अच्छा स्टॉक का वीडियो अगर चाहते हो तो यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, और यहाँ पे अच्छा खासा इन्फॉर्मेशन जरूर लेके निकलोगे आप लोग, करेक्ट। तो आ, मेरे को अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाज़त दीजिए, और अपना आपका और अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का ख्याल तब तक रखिए। धन्यवाद।